अस्सलामुअलैकुम my YouTube family, कैसे हैं आप सब? होपफुली सब खैरियत से ठीक ठाक होंगे और हम भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हैं। तो जी आज मैं आपसे शेयर करूंगी समर वेज लंच रेसिपी। तो सबसे पहले यहाँ पे दाल का जो वाइट पार्ट आता है उबलने से वो निकाल के इसमें हल्दी, मिर्चा, लहसुन और नमक डाल के इसको बॉईल करने के लिए छोड़ दी हूँ। और यहाँ पे मैं दूसरी रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो एक कढ़ाई में मैं ऑयल डाली हूँ। ऑयल डाल के ये अमरा है, अमरा को अच्छे से इसमें फ्राई करके निकाल लेना है और दस से बारह ग्रीन चिल्ली को भी फ्राई करके निकाल लेना है। और उसी ऑयल में डालना है पचफोरन और ये सरसों और लहसुन का पेस्ट है, दो चम्मच करीब, बड़ा टेबल स्पून करीब इसमें ऐड कर देना है और इसको अच्छे से भून लेना है। इसमें सॉल्ट और हल्दी पाउडर जाएगा, रेड चिल्ली पाउडर नहीं जाएगा क्योंकि हम लोग इसमें ग्रीन चिल्ली बहुत सारा डाल रहे हैं। और थोड़ा सा पानी इसमें डाल के अच्छे से इसको भून लेना है। इसका तेल ऊपर आ जाएगा, तेल छोड़ देगा तो इसमें अमरा जो तल के रखे थे वो डाल देना है। उसको अच्छे से भूनने के बाद उसमें पानी डाल के पकने के लिए छोड़ देना है। और यहाँ पे मैं दूसरे तरफ चिंगड़ी फ्राई कर रही हूँ और चिंगड़ी फ्रेश है ये नहीं, इस तरह से ऑयल में डालते ही रेड हो जाएगा तो समझ में आ जाएगा कि ये फ्रेश है। और यहाँ अमरा भी अच्छे से इसका पानी ड्राई हो गया था, अच्छे से ड्राई करके इसको पकाना है। तो यहाँ पे मैं दूसरी रेसिपी शेयर करने लगी हूँ। तो ऑयल ली हूँ एक डेगची में, उसमें मैं डाली हूँ पचफोरन और वही सेम मसाला जाएगा इसमें, सरसों और लहसुन का पेस्ट, हल्दी पाउडर, रेड चिल्ली पाउडर और सॉल्ट। और ये भाजी का तेल बचा हुआ था मैं वो भी ऐड कर दी हूँ। और इसको अच्छे से भून कर इसमें मैं चिंगड़ी थोड़ा ऐड कर दी हूँ और साथ ही यहाँ पे निनुआ भी ऐड कर दूँगी और इसको अच्छे से भून लूँगी। भूनने के बाद इसका पानी अपने निकलेगा, इसी में अच्छे से पक जाएगा। पानी ड्राई कर लेना अच्छे से। और यहाँ पे मैं चिंगड़ी आलू प्याज, जो बाकी चिंगड़ी बचा था उसमें मैं चिंगड़ी आलू प्याज बना ली हूँ। इसका रेसिपी मैं बहुत बार शेयर कर चुकी हूँ, इसीलिए मैं शेयर नहीं की हूँ। और जब तक निनुआ चिंगड़ी का पानी ड्राई हो रहा है मैं यहाँ पे नमाज़ पढ़ लूँगी। नमाज़ पढ़ने के बाद खाना खाने का टाइम हो गया था तो यहाँ पे मैं प्लेटिंग कर रही हूँ। तो ये निनुआ चिंगड़ी की सब्ज़ी है और ये चिंगड़ी आलू प्याज। और यहाँ मैं एक प्याला में अमड़ा भी निकाल लूँगी। अमड़ा दाल चावल भी बहुत अच्छा लगता है अचार की तरह। अमड़ा का अचार भी बनाया जाता है और इस तरह से बना लेने से हफ्ता भर ये जो है आप दाल चावल पे इसको बना के खा सकते हो, इतना क्वांटिटी रहेगा तो। एक ही यहाँ प्याला में मैं घी लगाकर उसमें चावल अच्छे से डालकर प्रेस करके सेट होने रख दी थी। तो ये चावल बॉईल की तरह एकदम आ गया था। यहाँ दाल चावल सब्जी मैं चिंगड़ी आलू प्याज निनुआ चिंगड़ी सब यहाँ पे डाल ली हूँ, एक मिठाई भी। और मैं खाना में जब तक रोटी नहीं खाती हूँ लगता ही नहीं कि मैं खाना खाई हूँ, तो मैं रोटी ले ली हूँ अपने लिए।
ये समर के लिए एकदम परफेक्ट भेज मील है। भेज भी बोल सकते हैं, नॉन वेज भी, किसी क्योंकि इसमें चिंगड़ी भी है और ये अमरा विदाउट चिंगड़ी का भी है, इसलिए भेज और नॉन वेज दोनों ही बोल सकते हैं। आज एरम नज़र नहीं आ रही है मेरे साथ लंच करने में क्योंकि उसको बहुत ही फीवर आया हुआ है। मैं डॉक्टर से दिखा दी हूँ, फिर भी फीवर रहेगा, अभी सीज़न ही ऐसा चला हुआ है। तो मैं कितना बुलाई थी तो ये अभी आई है, दो तीन बाइट खा के चली गई है और अभी तक वो न नहाई ही नहीं, कुछ की है, ड्रेस चेंज भी नहीं की, अभी तक नाइट ड्रेस में ही है। तो मैं कितना बोली थी तो थोड़ा सा खाई और यहाँ पे बैठ के टीवी देख रही है। अभी ट्यूशन स्कूल मदरसा कुछ नहीं जा रही तो और इसको अच्छा नहीं लग रहा, पूरा दिन सो के रह रही है। तो मैं बोली कम से कम टीवी देखो। और ये अचाइट जितना भी एरम अपना बुक सब अरेंज करके रख देती है, ये पूरा ही निकाल निकाल के ख़राब कर देती है। इतना फैलाती है ना, लगता है कोई बड़ा बच्चा है। तो यहाँ पे एक सामान फैला के सब्र नहीं हुआ है अनम को, तो यहाँ पे दूसरा सामान फैलाने चली आई है। सोचती कितनी बड़ी है, सब सामान ख़राब करती रहती है। यहाँ देखिए बैग को निकाल के उसको ऊपर चढ़ के पता नहीं क्या पाने का कोशिश कर रही है। इतना अचाटगिरी करती है कि छोटा से छोटा बड़ा बच्चा को भी रुला देती है और इस तरह से अपने आप को पीछे गिरा लेती है तो बहुत सर में चोट लगता है, पर बचती भी है। ज़्यादातर ये बेड पे ही गिरती है, ज़मीन पे नहीं गिरती है। एरम अपने पापा की लाडली बेटी है, इसको तकलीफ़ होता है एरम को, तो समझ लीजिए इनको तकलीफ़ होता है। तो देखिए थे ये कि एरम बुखार में पड़ी हुई थी, तो बोले कपड़ा चेंज करो, चलो तुम लोगों को घुमा के लाता हूँ। तो एरम के बहाने मैं भी आ गई थी। तो एरम को कहीं जाने का मन नहीं कर रहा था, तो हम लोग यहाँ पे आ गए थे दरिया किनारे। तो यहाँ इतना ठंडा हवा चल रहा था कि गर्मी का ज़रा भी एहसास ही नहीं हो रहा था। तो हम लोग यहाँ पे बहुत देर बैठे और एरम अपनी पसंद का सब सामान ला के यहाँ पे बैठ के खाई और इतना ही देर में बहुत ज़ोरों की हवा चलने लगी, तो हम लोग फिर रिटर्न अपने घर आ गए थे। तो हम लोग अच्छा हुआ टाइम से आ गए थे, नहीं आते टाइम से तो जो है बारिश होने लगी थी, तो हम लोग बाहर ही भीग जाते।
जोर से और जोर से, हाँ यही एनर्जी चाहिए। चलिए जितना जोर से आप लोग हाँ बोले। चलिए एक बहुत ही फेमस डांस नंबर जिसपे मतलब यहाँ पर जितने सारे दीदी लोग हैं वो लोग ठीक है, दीदी लोगों का भी मैं नचाऊंगी, नहीं तो मुझे।
और इस वाले शिप में शायद पार्टी वगैरह हो रही है, तो इसीलिए लाउडली बोला जा रहा है डांस करने के लिए। इस तरह पानी में शादी भी होता है, मैं कभी दिखाऊंगी उस पार जाऊंगी तो। और यहाँ हम लोग रविंद्र सेतु के पास खड़े हुए हैं और कितना खूबसूरत ये रात में लग रहा है अभी। और खूब ठंडी हवाएं चल रही थी, फिर भी हस्बैंड नहीं आ रहे थे, बोले थोड़ा देर और रुकने के लिए।
और अभी इस वक्त ईडन गार्डन स्टेडियम में I P L भी हो रहा है, तो ये इस तरफ से इतना खूबसूरत लग रहा है, तो उस तरफ जाके और भी खूबसूरत नज़ारा लगता है। और इतनी तेज़ हवाएं चल रही थी कि स्ट्रीट लाइट का जो खंभा होता है वो अपने आप ही हिलने लगा था। और वापस आकर एरम अपना फेवरेट पकौड़ा मंगाई थी चिकन का, और मैं अपना फेवरेट जो है और मैं अपने लिए आइसक्रीम मंगाई थी, ये वाला पिस्ता मलाई रोल आइसक्रीम। तो एरम और उसके पापा अपना अपना खाने के बाद मेरे में आ गए हैं। तो I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई तो जल्दी से लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दे। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।